तो हाय दोस्तों, स्वागत करती हूँ एक बार फिर आपका हमारी Bol Fatafat फैमिली में। तो भाई घर के अंदर मुनावर, मनारा और आयशा ये तीनों ही कहीं ना कहीं जो है वो एक विषय का जो है वो मुद्दा बने हुए हैं और अब ये मुद्दा जो है कहीं ना कहीं ऐसी खबरें आ रही है कि ये मुद्दा जो है वो weekend ka vaar का भी जो है वो बन गया है। जी हाँ, जैसा कि हम सबने देखा कि जैसी घर के अंदर आयशा की एंट्री होती है तो आर्काइव रूम में जो है वो मनारा को भेजते हैं Bigg Boss और बोलते हैं कि भाई जो न्यू वाइल्ड कार्ड एंट्री आई है, नया सदस्य है, उनको जो है वो लेकर आ जाइए। और ऐसे में जो है मनारा वहां पर खड़े होकर जो है वो मुनावर की और आयशा की बातें सुनने लग जाती हैं और उनको बोलती है कि मुझे Bigg Boss ने बोला है कि भाई तुम दोनों के बीच में क्या डिस्कशन चल रहा है। इसमें Bigg Boss बीच में टोककर उन्हें बोल देते हैं कि हमने आपको जो है इनको घर के अंदर ले जाने के लिए जो है वो बोला था। इसके बाद हमने देखा कि कैप्टन, अ, मनारा काफी रूठी रूठी सी और उखड़ी उखड़ी सी नजर आ रही थी, जिस पर अभिषेक ने बोला, बोला भी भाई कि दिल मिले बिना ही टूट गए, हथ मिले बिना ही छूट गए। और इस पर बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड जो है वो मनारा नजर आ रही थी और वहां पर आयशा और मुनावर बात कर रहे थे और वहां पर जाकर वो उनके ऊपर कहीं ना कहीं गुस्सा उतारने की कोशिश कर रही थी, लेकिन उन्होंने देखा कि जैसे मुनावर इमोशनल है तो वो वहां से चली गई। हालांकि सब लोग उनको बुला भी रहे थे जब वो दोबारा वहां पर जाकर खड़ी हुई और उन्होंने कोशिश की कि भाई उन दोनों का पर्सनल मैटर है, तुम वहां पर जाकर क्यों खड़ी हो रही हो, लेकिन बुलाने के बावजूद भी मनारा जो है वो अपनी जगह से टस से मस नहीं हुई। तो ये जो मनारा का बिहेव है कहीं ना कहीं बाहर Bigg Boss के बाहर भी लोगों के दिमाग में एक सवाल बना हुआ है और घर के अंदर भी लोगों ने ये सवाल जो है वो उठाया कि भाई तुम मनारा इस तरीके का बिहेव जो है आयशा के आने के बाद तुम इस तरीके का बिहेव जो है वो क्यों कर रही हो। तो इसी सब चीजों के ऊपर जो है वो सलमान खान जो है वो मनारा के ऊपर सवाल उठाते हुए नजर आ रहे हैं और जिस तरीके से कैप्टेंसी टास्क में उन्होंने अपने लिए स्टैंड लिया, लेकिन उनको जब जो है वो उसके बाद उन्होंने अपना स्टैंड जो है वो चेंज कर दिया और बोला कि Bigg Boss के कहने पर जो है Bigg Boss ने बोला है घर में कोई कैप्टन नहीं बनेगा, तो उसके बाद जो है मैं ईशा का नाम लेना चाहूंगी ताकि घर का कोई कैप्टन बने। और फिर Bigg Boss ने टोका भी कि हम यहाँ पर जो है वो किसी की बेबी सिटिंग करने के लिए नहीं बैठे हैं। तो ये सारी चीजें जो है वो weekend ka vaar पर जो है वो मनारा के लिए एक मुद्दा जो है वो बन सकती है, ऐसी खबरें आ रही हैं। वहीं पर मुनावर और आयशा के रिलेशनशिप स्टेटस के बारे में भी जो है वो सलमान खान बात करते हुए जो है वो weekend ka vaar पर दिखाई देंगे। तो ये सारी खबरें जो है वो सोशल मीडिया पर आ रही है। तो क्या कुछ कहना चाहते हैं आप मुनावर, मनारा और आयशा के इस मुद्दे के बारे में? प्लीज हमें हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और सारे लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल Bol Fatafat को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।